एक्सेसाइज 11.1 नाइन्थ क्लास मैथ क्वेस्चन वान शुरू करन जा रहे हैं कंस्ट्रक्ट एन एंगल ओफ 90 डिग्री एड़ दा इनिशल पॉइंट ऑफ गिवन रे एंड जस्टीफाई दा कंस्ट्रक्शन लॉइक रे ड्रा कर लेने हैं 90 डिग्री दा एंगल बनोन है आए दा इनिशल पॉइंट है ओफ एक रे है यह रे नू मार कर ले दर कहरो लगाना पेंदा आए दा एंड पॉइंट है हुने थे 90 डिग्री दा एंगल किस तरह बनाना लो देखोते हैं नू अदा इनिशल पॉइंट हुआ है एथ हो एक सेमी सर्कुलर आर्क लगा लो इस तरह राम नू प्रैशर बहुता परकार दे जड़ी टिपा आयरन दी इद्दर ही रखना है होन परकार एन्वे ही खुली रहन दे निए इस पॉइंट ते फिर परकार रख लो तेनो एददा कट देओ और ज्यादा कट देओ पर इस पॉइंट ते रखो परकार फिर एथे कट देओ एददा फिर नाली उपर आर्क की कोर लगा लो सेमी एथे रख उपरकार एथे नाल आर्क उपर लगा लो बस उने जिथे पॉइंट कट किते दोनों आर्क्स कट किती हैं उदा ना रख देओ भी उने नो मला देओ एक काम तुसी पैंसल नल करना पैंनल मैं तां कर रहे हैं तां की तो अन्व अच्छी तरह नजर आ जाए लो बिलकुल अच्छी तरह मलाना ए बढ़ गया एंगल एओ बी नाइन टी डिग्री एघंगल एओ बी इकोल टो नाइन टी डिग्री ऌन राइट एम्लभ से ए.: और आगी बारी justify justify the construction एक के देचे steps of construction लिख देए steps of construction उसे टांग नाली लिख देए जिस तरह जिस तरह पर काम कर देए जिदना पहला रे नो अपड़ा गीता फिर semi circular आर्क लगाई फिर इनो कट गीता आर्क्स नो लो देखो किस तरह steps of construction लिखने steps of construction पहला ड्रा रे ओए रो रे ओए ड्राए गीती सी पहला फिर एट पॉइंट ओ ड्रा आ सेमी सर्कुलर सेमी सर्कुलर आर्क intersecting OA at point C OA नो C point ते intersect करदा है यह सेमी सर्कुलर आर्क लगाई सी फिर टेक C as center फिर C नो center ले लिया with the same radius radius होना ही रखना जिनना अपां आर्क पहला लगाई सेगी intersecting the first arc at point D पहली आर्क नो किते कट कर गया D point ते नो take D as center फिर D नो center ले लो draw another arc of same radius intersecting the first arc जिदी पहली आर्क at point E नो intersect करता है होना दो arc दो point आ गए D थे E taking D as center draw an arc then taking E as center draw another arc पहला D नो center रखके उपर arc लगाती E नो center रखके नीचे arc लगाती of same radius radius same ही रखना दोना दा cutting the first arc at point B जड़ी पहली arc नो किते कट कर दा B point थे आप B point आ गया है उन इस तो बात कहनता therefore इन जॉइन कर देओ B थे उनु जॉइन कर देओ मिला देओ therefore angle AOB is equal to 90 degrees the required angle AOB 90 degree दे बरबर बन गया लो अगला step पार justification इसनो किस तरह प्रूव करना है वक्या ही right angle triangle triangle AOB जड़ा है 90 degree दा angle बन दा प्या है और डी डी ए ते OE नो मिला देओ ए ट्रेंगल ODE बन गया है हो जरा ते आनाल देखो OD OE दे बरबर राबर रेडिया यह उप सेम circle ते आज जुदों पहें थे इन आर्कल गाई सीगी ओ इनने circle नाली कटके रखे सी ते डी ते भी ओनाई radius सी जिनना एथों रखे एथे लगाई सी आर्क सेमी ते डी तो जड़ी इवी रखे सी ओवी सेमी सीगी सेम रेडिया यह इदी सीगी इस करके डी इओडी ते OE आपस दे बेच बरबर ने equal ने ते केड़ी triangle बन गी equilateral triangle क्योंकि equilateral triangle दिया साइडां बराबर हुं दिया ने तो दा हारीक एंगल 60 डिग्री रहन दा है therefore angle DOE जड़ा थे angle है अवला यह बन गया 60 डिग्री दा उन अगला step की करना देखिए हुन अगला step है join BD and BE BD ते BE नो मिला देओ हुन ट्रेंगल OE B ते ODB बन गी है हाँ दो ट्रेंगल आगी है अपने कोल OE B ते O B D ODB उन्हेंना कांकुरेंट कर लेने O B O B ते बरबर common OE बरबर O D ए रेडिया यह सेम सरकल है BD बरबर B E यह आई सोसले स्ट्रेंगल बन गी ना क्योंके थे सेम आप आर्क सेम रेडिया इदी आर्क खोली सी रेडियस दी आर्क खोल के आर्क सलगाना सी D ते रहके इस करके BD कर दे बरबर B A Isocellus TRIANGLE बन गी Sides of Isocellus TRIANGLE therefore TRIANGLE OE B Concurrent to TRIANGLE ODB एंगल एक हो गया एंगल दो दे बरबर क्यों CPCT अप पहते लिख दें हैं CPCT Angle I plus Angle 2 के दे बरबर आ गया साठि डिग्री दे आंगल 2 बर दो नो इस करके ऐंगल एक दी जगा की लिख सकते Angle 2 Angle 2 Plus Angle 2 60 ट्वाइस Angle 2 बरबर 60 Angle 2 आ गया 30 डिग्र दे वन C दी नु म्ला दें CD नु म्ला दें हो 뒤에 join CD also triangle OCD is equilator ये भी equilator triangle है Juliaòng एक्विलेटर सी उससे सेम केस यह थे क्योंकि एद्र विच जिन्ही अपा रेडिए यदि आर खुली है इन्हीं ही आर के थे से इन्हों सेंटर मंड़ के यह ने रेडिए यदि आर के लगाई सी इस करके वो C ब्रबर C D ब्रबर O D Therefore Angle C O D 60 डिग्री आ गया Angle B O C आ गया Angle 2 प्लास Angle C O D आवल एंगल एंगल इना दोननों आड़ कर दे हो 30 डिग्री है यह अपने कैलकुलेट कर लिया 60 डिग्री आ गया Angle D O C O D 60 डिग्री है दोननों आड़ किता है आ गया 90 डिग्री